Hello everyone, welcome to StudyIQ. So friends, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे इकोनॉमिक मॉडल के बारे में जो काफी पुराने टाइम पे डेवलप हुआ था, बट स्टिल आज हम ये देखेंगे कि क्या वो इकोनॉमिक मॉडल जो कि पूरे यूरोप में लगता है, आपके यूएसए के ऊपर इंप्लीमेंट हुआ है, आपके जापान के ऊपर इंप्लीमेंट हुआ है, तो बट क्या वो इकोनॉमिक मॉडल India के ऊपर भी इंप्लीमेंट हो सकता है? क्या India की जो economic development है वो इस मॉडल के हिसाब से चल सकती है? जानने की कोशिश करते हैं rostow model के बारे में और देखेंगे कि एग्जैक्टली ये मॉडल क्या था और हम कैसे देख सकते हैं कि India के ऊपर ये मॉडल इंप्लीमेंट होगा या नहीं होगा। क्योंकि economic development का जहां सवाल है तो उस केस में आपका यूएसए हो गया, यूरोप हो गया, जापान हो गया, इन सब पे तो इंप्लीमेंट बड़े अच्छे खासे तरीके से हुआ है। और यहाँ पे इवन ज्योग्राफर का ये कहना भी था कि यार जापान पे जब कोई मॉडल इंप्लीमेंट हो सकता है, अदर यूरोपियन कंट्रीज पे हो सकता है, तो क्यों नहीं India पे भी किया जाए, और या फिर हो सकता है। तो let's see and let's try कि ये क्या है मॉडल। एक्चुअली जो मॉडल है rostow model, इसके अंदर आपकी फाइव सक्सेसिव स्टेजेस के ऊपर बात की गई है economic development की। ये कौन सी पांच स्टेजेस हैं? पहली economic development की स्टेज है ट्रेडिशनल सोसाइटी, मतलब एक ऐसी सोसाइटी जो या तो हंटिंग गैदरिंग से थोड़ा सा ऊपर अपलिफ्ट, अपलिफ्ट हो चुकी है, क्योंकि हंटिंग गैदरिंग में कोई कल्चर नहीं होता, कोई खास सोसाइटी नहीं होती। ये सोसाइटी उससे थोड़ा सा ऊपर उठ चुकी है। थोड़ा सा ऊपर मतलब, मतलब दे आर डूइंग एग्रीकल्चर, लेकिन ये जो एग्रीकल्चर करते हैं ये एग्रीकल्चर बहुत ही पुराना मॉडल से करते हैं। मतलब जैसे कि ना कोई आपका ऐसा फर्टिलाइजर्स का यूज करना है, ना मैन्योर्स का यूज करना है, ना ही आपके कोई पेस्टिसाइड्स का यूज करना है, ये सब यूटिलिटीज जो है यहाँ पे देखने को नहीं मिलती हैं। ये टाइप का एग्रीकल्चर मॉडल है। ये पहली स्टेज होती है किसी भी economic development की इस मॉडल के अकॉर्डिंग। सेकंड स्टेज होती है pre condition of take off. Pre condition of take off का मतलब होता है एक ऐसी कंडीशन जिसके अंदर शायद एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन आ चुका होगा, जैसे कि India में आया कौन सा ग्रीन रेवोल्यूशन। India में आपको ग्रीन रेवोल्यूशन देखने को मिला। इससे फायदा क्या होता है? ये प्री कंडीशन का मतलब होता है कि जैसे ही आपका India के अंदर ग्रीन रेवोल्यूशन आया, मतलब लोगों ने धीरे धीरे क्या करना शुरू किया, आपका इनफ फूड लाना शुरू किया, सेविंग करना शुरू किया, और यहीं से जब सरप्लस फूड अवेलेबल होता है तो I can say कि ट्रेड होना शुरू हो गया। पीपल स्टार्ट डूइंग ट्रेडिंग, लोगों ने ट्रेड करना शुरू कर दिया। अब जब ट्रेड करना शुरू किया तो I can say कि एक इकोनॉमिक एक्टिविटी यहां पे बढ़, बढ़ चुकी है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टेज, जो थर्ड स्टेज आती है ये होती है टेक ऑफ स्टेज। मतलब टेक ऑफ करने से पहले इकोनॉमी के पहले आपका प्री कंडीशन आती है टेक ऑफ के लिए, और फिर आता है आपका टेक ऑफ स्टेज। अब जब टेक ऑफ स्टेज आती है तो फिर क्या कंडीशन होती है, यहां पे आपकी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाती है। मतलब जैसे कि हैवी इंडस्ट्रीज का डेवलप, डेवलप होना, रॉ मटेरियल लाके फिनिश गुड में कन्वर्ट करना, या फिर मैं बोलूं तो एग्रो इकोनॉमिक एक्टिविटीज स्टार्ट हो जाती है यहां पे। मतलब जैसे कि food industry, food processing industry, ये स्टार्ट होना, Apart from this next stage जो आती है वो होती है ड्राइव टू मैच्योरिटी। ये मैच्योरिटी की जो स्टेज है ये वो स्टेज होती है, ये मैच्योरिटी की जो स्टेज है ये वो स्टेज होगी जिसके अंदर की economic development के अंदर बोलेंगे कि फिनिश गुड जो है वो प्रोड्यूस किए जा रहे हैं और वर्ल्ड लेवल पे मार्केट के ऊपर पोजीशन किया जा रहा है। एंड फाइनली जो आपकी फिफ्थ स्टेज होती है ये हाई कंजप्शन स्टेज होती है जिसमें लोगों की नीड जो है वो काफी हद तक बढ़ जाती है, ये मॉडल का कहना था। तो सक्सेसिव स्टेज के अंदर पहला क्या हुआ, ट्रेडिशनल सोसाइटीज के नाम पे हमने डेवलपमेंट की है। ट्रेडिशनल सोसाइटी मतलब यहाँ पे लिमिटेड टेक्नोलॉजी है, people are just doing agriculture, they are doing nothing apart from that, और उनका इनोवेशन एग्रीकल्चर के अंदर भी एक सब स्टैंडर्ड लेवल का है, कोई इनोवेशन नहीं चल रहा है। जब थोड़ा सा वो इकोनॉमी में आगे बढ़ते हैं और जब टेक ऑफ कंडीशन आती है तो कमर्शियल एक्सप्लोइटेशन स्टार्ट हो जाता है एग्रीकल्चर का, जैसे मैंने ग्रीन रेवोल्यूशन का एग्जांपल दिया, या फिर आप ये भी कह सकते हो ऑर्गेनिक फार्मिंग। जरूरी नहीं कि ग्रीन रेवोल्यूशन ऑर्गेनिक फार्मिंग, लेकिन वो कमर्शियल लेवल पे की जाए। Then after take off stage आती है जो एक ट्रांजिशन स्टेज होती है, मतलब यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है आपका वो धीरे धीरे डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है, उस लेवल तक नहीं गया होता, स्लो डाउन जाता है, बहुत स्लोली ये डेवलप होता है। And then after it is drive to maturity level, मतलब यहाँ पे कमर्शियल सेक्टर अपने पीक पे होगा। अब पीक पे होगा तो लोगों की इनकम बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी, कंज्यूमरिज्म का जो कैरेक्टर है वो भी लोगों का बढ़ता चला जाएगा, तो कंज्यूमरिज्म का कैरेक्टर जो है वो भी हाई देखने को मिल जाता है। This is the simplest process जो इसमें नजर आता है। तो जो स्टेज वन है उसको बोलते हैं ट्रेडिशनल सोसाइटी, मतलब एक ऐसी सोसाइटी जिसके अंदर की खास कोई भी डेवलपमेंट नहीं है। They are just focusing upon what, they are just focusing कि हमारे पास आउटकम्स जो हैं वो सिर्फ अपना इतना ही होना चाहिए कि स्टेपल फूड हो, अवेलेबल हो, हम उसको कंज्यूम करें और हमारा काम चलता रहेगा। ये डेवलपमेंट इसमें नजर आती है। मतलब traditional society contains a very high percentage of people who are engaged in agriculture and a high percentage of national wealth allocated to it. क्योंकि नेशनल वेल्थ किस तरीके से, क्योंकि एक ही एक्टिविटी है एग्रीकल्चर एक्टिविटी, इसके अलावा कोई मेजर एक्टिविटी है ही नहीं, तो गवर्नमेंट भी ज्यादा अलोकेशन किसको करती है, आपकी इसी एक्टिविटीज को। इवन आपकी जो सरप्लस लेबर है they all are engage into the agriculture activity, मतलब नेशन के अंदर जो अलग economic development हो सकती है वो economic development भी सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर के अंदर यूज की जा रही है, जो कि हुआ करता था India के अंदर ओल्डर सोसाइटी कुछ वैसी ही थी। फिर India का अगर मैं बात करूं तो India सेकंड स्टेज के ऊपर जाएगा, लेकिन उससे पहले पहली स्टेज के कुछ और कैरेक्टर के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि यहां पे देखो, आपको पता है कि जब एग्रीकल्चर में लोग इंगेज हैं तो उनकी जो डेवलपमेंट है वो बहुत कम होगी, मतलब लेस डेवलप्ड कंट्रीज की फॉर्म में ये देखने को मिलेंगे। साइंस एंड टेक का यूज ना के बराबर होगा, ठीक है, नेग्लिजिबल यूज होगा, साइंस एंड टेक का कोई खास यूज देखने को नहीं मिलता।
जहां तक सवाल है प्रोडक्शन का, तो लिमिटेड प्रोडक्शन होगा। कितना प्रोडक्शन होगा? प्रोडक्शन यही होगा कि सिर्फ सेल्फ कंजप्शन के लिए उन चीजों को हम यूज कर लें, हम खुद ही उस चीज को कंज्यूम कर लें, आगे उससे ज्यादा प्रोडक्शन की कोई कैपेबिलिटी इसमें नजर नहीं आती है। थर्ड कंडीशन, थर्ड कंडीशन होती है जो आपकी टेंडेंसी को दिखाती है टू ग्रो, बट प्रोग्रेस जो है वो बहुत अच्छे लेवल पे नहीं चल रही होती। साइंटिफिक जो नॉलेज है वो इनएडिक्वेट होती है, तो एग्जैक्टली यहाँ पे डेवलपमेंट के नाम पे कुछ होता नहीं है। थर्ड कंडीशन लेबर प्रोडक्टिविटी। अब आपको पता है यहाँ पे फील्ड साइंटिफिक नहीं है, प्रोडक्शन हाई नहीं है, तो एक्चुअली जो आपके पास में मैक्सिमम लेबर है वो सिर्फ और सिर्फ उसी एग्रीकल्चर के अंदर इंगेज रहती है। पर कैपिटा जो प्रोडक्शन होता है यहाँ पे बहुत कम होता है, लेबर जो है वो वेस्टेज में जाती है, लेबर आवर जो है आपके वो वेस्ट हो जाते हैं, यहाँ पे कोई खास प्रोडक्शन देखने को नहीं मिलता है। इसके अलावा predominance of agriculture it also leads to hierarchical social structure. मतलब क्या हो गया, जिसके पास में ज्यादा लैंड, जमींदारी system, mahalwari system, exploitation of poor, ये सब चीजें इसमें देखने को मिलेंगी। पॉलिटिकल पावर काफी कंसंट्रेशन होगा। कैसे होगा? देखो, आपने कितनी बार देखा कि India के अंदर इन्वेजन हुआ, ब्रिटिश आए, सेंट्रल एशियन थ्योरी के अकॉर्डिंग हम इन्वेजन पढ़ते हैं, मतलब अलग-अलग टाइप के इन्वेजन India के अंदर चलते चले जाते हैं। कारण क्या था इन्वेजन का? एग्रीकल्चर एक्टिविटी। लेकिन वो एग्रीकल्चर एक्टिविटी इतना प्रीडोमिनेंट नहीं थी, बट फॉर्चुनेटली हमारे पास फर्टाइल लैंड थी, इसलिए आपके पास पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट जो है वो बहुत ज्यादा देखने को मिल रहे थे। That is the simplest process जो कि आपका पहली स्टेज ऑफ इकोनॉमी के अंदर नजर आता है। सेकंड स्टेज जो होती है जिसमें प्री कंडीशन होती है टेक ऑफ करने की, मतलब इकोनॉमी टेक ऑफ करने ही वाली है, बट स्टिल उससे पहले की एक कंडीशन होती है, अगर वो कंडीशन एस्टेब्लिश हुई तो प्री टेक ऑफ होगा, इसके अकॉर्डिंग, थ्योरी के अकॉर्डिंग, rostow model के अकॉर्डिंग होगा ये, अदरवाइज ऐसा पॉसिबल होगा या नहीं होगा वो तो थोड़ी देर में हम देखेंगे। देखो क्या सिचुएशन है यहाँ पे, न्यू मोनार्क्स, ठीक है, और न्यू वर्ल्ड पॉलिटिकल रिवोल्यूशन, जैसे फ्रेंच रिवोल्यूशन आया, या फिर आपका साइंस एंड टेक के अंदर एडवांसमेंट होना शुरू हो गया। मैं ये कह सकता हूँ एक ट्रांजिशनल स्टेज है। किस टाइप की? मैं ये कहूंगा कि इसमें रेनेसा आना शुरू होता है, मतलब क्रांति आना शुरू होती है। लोग जो एग्रीकल्चर के ऊपर काम कर रहे थे अब वो एग्रीकल्चर को छोड़ के किसके ऊपर जाएंगे? एग्रीकल्चर को छोड़ के now people will be starting shifting towards what, कि धीरे धीरे इंडस्ट्री वो डेवलप की जाए। दूसरा, जो लोग एग्रीकल्चर मॉडल में पहले सिर्फ इतना प्रोड्यूस कर रहे थे कि हम खुद कंज्यूम करें, अब वो सरप्लस के बारे में बात करेंगे, मैक्सिमम प्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे। तो ये चीजें प्रोडक्शन के ऊपर देखने को मिलती हैं, सोसाइटल वैल्यू चेंज हो जाती हैं, फोर्सेज चेंज हो जाते हैं, एक्सटर्नल रिस्पॉन्सिबल प्री कंडीशंस आ जाती हैं। तो यहाँ पे रोस्टोव का कहना था कि जो ये इकोनॉमी है ये इनोवेशन से ड्राइव होने लग जाती है, नए नए रिसर्च से आपकी इकोनॉमी जो है वो आगे बढ़ना स्टार्ट हो जाती है। मतलब I can say कि अल्टीमेटली आपकी प्रोडक्टिविटी जो है वो राइज हो जाती है, क्योंकि प्रोडक्शन बढ़ रहा है तो डेफिनेटली प्रोडक्टिविटी तो बढ़ेगी ही। तो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगे, कैसी इकोनॉमी होगी ये? ये सोसाइटी ऐसी होगी जो एक ट्रांजिशन फेज में होगी, मतलब एक ऐसी कंडीशन बनाएगी जो टेक ऑफ करने को तैयार है। जैसे कि India की इकोनॉमी है, आज भी हम बात करते हैं India के अंदर कि प्रोडक्शन या इंडस्ट्रीज की एस्टेब्लिशमेंट होनी चाहिए, तो वो टेक ऑफ स्टेज करने के लिए तैयार है।
रेट ऑफ सेविंग यहाँ पे बढ़ जाएगा, रेट ऑफ इन्वेस्टमेंट लोगों का बढ़ जाएगा, एंड देन आफ्टर आपका ब्रॉडर आउटलुक पीपल का देखने को मिलेगा। They will be talking about further trade, further transportation, अच्छा कम्युनिकेशन, ये सब चीजें होना बहुत नेसेसरी हो जाता है जब प्री टेक ऑफ कंडीशन आती है। Third stage take off condition. हो सकता है India, वैसे कुछ लोग क्लेम करते हैं कि India जो है अभी थर्ड स्टेज के अंदर है, लेकिन फिर भी देखते हैं कि क्या India रियल में थर्ड स्टेज पे है या फिर ये इकोनॉमिकल मॉडल India के हिसाब से फेल हो जाता है। थर्ड कंडीशन एक की फेज है। क्यों है की फेज? क्योंकि ये टू टू थ्री डिकेड्स तक तो लाई करता है, मतलब बहुत कम टाइम के लिए रहता है और बड़ी बड़ी जल्दी ही इसके अंदर ग्रोथ रेट देखने को मिलता है। ये टेक ऑफ इसलिए बोला गया है क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, मशीनरी का यूज, हैवी मशीनरी, प्रोडक्शन, आपकी स्किल डेवलपमेंट, ये सब फूड प्रोडक्ट, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज, आपके limited number of economic activities, ये सब ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाती है। देखो इससे दो फायदे होंगे, एक तो हमारा जीडीपी बढ़ेगा, दूसरा हमारे जो लोग एग्रीकल्चर में सिर्फ इंगेज थे उनको दूसरे पर्सपेक्टिव के अंदर भी economic development के लिए जॉब मिलना स्टार्ट हो जाएंगी। मतलब अब धीरे धीरे पर कैपिटा इनकम जो है हमारा बढ़ जाएगा। अब इससे फायदा ये भी होगा कि जो आपकी सेकेंडरी एक्टिविटी है, मतलब सेकेंडरी स्टेज में जो एक्टिविटी थी, जो एग्रीकल्चर थी, उसमें भी lesser number of people are engage, but the production is going to be same. That means per capita income is going to be very very high. Per capita income काफी अच्छा जो है इसके अंदर रहने वाला टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के हिसाब से, राइट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो आती है वो ये है कि जो ये टेक ऑफ स्टेज है, ये टेक ऑफ स्टेज किसी भी इकोनॉमी के लिए तभी मानी जाएगी जब कम से कम भी नहीं तो इनका क्या होना चाहिए, five to ten percent national income का इन्वेस्टमेंट के अंदर जाना चाहिए। आपके पॉपुलेशन ग्रोथ के अंदर जो आपका स्टैंडर्ड है वो हम देखेंगे तो उसके हिसाब से इन्वेस्टमेंट भी बढ़नी चाहिए, जरूरी हो जाता है कि इन्वेस्टमेंट बढ़े। दूसरा, second, the period must be relatively brief in order, मतलब काफी ज्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, लेकिन रेट ऑफ ग्रोथ जो है यहाँ पे काफी ज्यादा होनी चाहिए और ये सेल्फ सस्टेनिंग मोड के अंदर अपना काम करना चाहिए। मतलब अपनी इकोनॉमी के अंदर इतना रेवेन्यू जनरेट करें कि नेक्स्ट टाइम पे वो इन्वेस्टमेंट कर पाए। मतलब बोरोइंग के बजाय हमें कोशिश करनी है कि हम खुद से रेवेन्यू जनरेट करके उसको इन्वेस्ट कर पाए। इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगे? पहली चीज तो मैंने सबसे पहले बताया five to ten percent national income का इन्वेस्टमेंट में राइज होना चाहिए। दूसरा ये भी है कि ये आपका क्या होगा, नॉर्मल सोसाइटी यहाँ पे आपकी ग्रोथ सोसाइटी बन जाती है। कैसे? क्योंकि पहले सिर्फ एग्रीकल्चर इकोनॉमी थी, अब क्या हो गया, industrial development, per capita income बढ़ रही है, डिफरेंट इनकम सोर्सेज बढ़ रहे हैं, तो ये हमारे लिए अच्छा है। तीसरी चीज, it becomes with the political revolution, क्योंकि जैसे जैसे लोगों के पास पैसा आता है वैसे वैसे people demand for their rights, people demand for equality. Like जैसे ब्रिटेन के अंदर हुआ था वुमेन इक्वलिटी का आना, वुमेन के लिए राइट्स को डिफाइन करना, जो आपका पर्दा सिस्टम है उसको हटा देना, ये सब रिवोल्यूशन जो है सोसाइटी के अंदर आना स्टार्ट हो जाते हैं और धीरे धीरे economy becomes more complex with high rate of growth. Why complex? क्योंकि मल्टीपल आपकी एक्टिविटीज जो हैं वो देखने को मिल जाती है। मल्टीपल एक्टिविटीज जो है यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। नेक्स्ट आता है stage four, that is drive to maturity. Stage four, जब स्टेज फोर की बात करते हैं मॉडर्न टेक्नोलॉजी के अंदर, जब स्टेज फोर की बात आती है तो ये क्या होगा, ये आपका टेक ऑफ इंडस्ट्रीज होगी। मतलब यहाँ पे ऑप्टिमम पॉपुलेशन जो है इंडस्ट्रीज के ऊपर फोकस करेगी, इन्वेस्टमेंट मैक्सिमम होगा और यहाँ पे workers becomes skilled labour, specialise worker देखने को मिलेंगे। ऑटोमेटिक सी बात है, जब स्पेशलाइज वर्कर है, स्किल है, तो आपका economic development भी इसमें देखने को मिल जाएगा। तो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे होगा ये कि जो लेबर फोर्स है आपका, उसका कैरेक्टर चेंज हो गया। कैसे हुआ? स्किल लेबर हो गई है। पहले जो लेबर आपकी अनस्किल्ड थी, now this become a skilled labour. Apart from this entrepreneurship character, they will be high in entrepreneurship character. How? Because in the earlier model they were getting diversified field of work. मतलब एक एरिया में इकोनॉमी में काम किया, दूसरे एरिया में एग्रीकल्चर में काम किया, तो धीरे धीरे उनके पास में क्या होता है, सेविंग होना स्टार्ट होता है। And now people start investing those savings in the form of entrepreneurship. Return आना स्टार्ट हो जाता है। अब और इन्वेस्टमेंट बढ़ चुका है, जो फाइव टू टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट था, now it become ten to twenty percent. जो आपकी ओल्डर मेथड थे वो खत्म हो जाते हैं, न्यू टेक्नोलॉजी का हम यूज करना स्टार्ट कर देते हैं। एक्सपोर्ट यहाँ पे बढ़ जाता है, दूसरी कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंसी वो हमारी कम हो जाती है क्योंकि हम खुद ही एक्सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। ये सिचुएशन आती है। स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग लोगों का बढ़ जाता है। वाई? क्योंकि पर कैपिटा इनकम राइज हुई है, तो ऑटोमेटिक सी बात है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, हाइजीन, ये सब चीजें जो है बढ़ जाती हैं। फॉरवर्ड लिंकेज देखने को मिलता है, बैकवर्ड लिंकेज जो है आपका वो बेसिक बैकवर्डनेस जो है आपकी वो खत्म हो जाती है, राइट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज स्टेज फाइव, जो कि आपकी एट मोस्ट स्टेज मानी जाती है। हो सकता है इसके आगे और भी स्टेजेस आए, लेकिन अभी तक मॉडल में इतनी स्टेज है क्योंकि कोई भी कंट्री स्टेज फाइव से आगे नहीं पहुंची है। देखो स्टेज फाइव क्या है, इसको बोलते हैं कंजप्शन, मास कंजप्शन। कैसे? आपने भी ये महसूस किया होगा जैसे जैसे लोगों की इनकम राइज होती है तो लोग ज्यादा गुड्स की डिमांड करते हैं। ज्यादा गुड्स की डिमांड करना मतलब कंजप्टिव सोसाइटी, कंज्यूमरिज्म जो है बढ़ना स्टार्ट होता है। जैसे यूएस के अंदर अगर पर कैपिटा एनर्जी कंजप्शन की बात करूं तो India से कहीं ज्यादा है वो, कारण क्योंकि उनके अंदर इकोनॉमिक स्टैंडर्ड ज्यादा है। So this is the simplest way जिससे सोसाइटी क्या होती है, मैच्योरिटी की तरफ जाती है। Consumer goods like motor vehicles, refrigerator, energy, steel, ये सब की डिमांड जो है वो लगातार बढ़ती जाएगी। तो इसके कैरेक्टर की बात करूं तो नेशनल इनकम का इन्वेस्टमेंट लेवल ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा। सोसाइटी ये अज्यूम करती है कि आपका रोल ऑफ वेलफेयर स्टेट जो है उनका होना चाहिए। माइग्रेशन ऑफ पॉपुलेशन, विलेज से हर कोई सिटी में रहना स्टार्ट कर देता है। फाइनेंशियल सिक्योरिटी लोगों की बढ़ जाती है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी यहाँ पे लोगों की बढ़ जाती है, प्रोडक्शन आपका क्या हो जाता है, एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है, क्योंकि प्रॉब्लम इसलिए है क्योंकि कंज्यूमरिज्म बढ़ गया है, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन करने की रिक्वायरमेंट है। हम अगर लैक करना शुरू कर गए तो हम डिमांड और सप्लाई को मैच नहीं कर पाएंगे। And then after progressive and prosperous society, मतलब hunger is something one read about and poverty a memory. मतलब ना तो कोई पुअर लोग हैं ना हंगर है। तो ये स्टेज है, एक सक्सेसिव स्टेज होती है जो टॉप मोस्ट स्टेज हम मानते हैं। तो दिस इज द सिचुएशन जो नजर आती है। अब मैं अगर इसको India के ऊपर इंपोज करूं तो फिर क्या सिचुएशन है, तो एक बार इसको देखो। देखो पहली जो स्टेज थी उसमें क्या था, प्राइमरी एक्टिविटी, एग्रीकल्चर काफी ज्यादा था, सेकेंडरी एक्टिविटी नहीं थी, टर्सरी नहीं थी। थोड़ा सा हम आगे बढ़े, ट्रेडिशनल सोसाइटी से आगे बढ़े, pre condition of take off पे आपकी सेकेंडरी इंडस्ट्री आ गई, प्राइमरी एक्टिविटी पे थोड़ा सा ध्यान कम हुआ लोगों का। धीरे धीरे जब हम टेक ऑफ स्टेज पे आए तो इंडस्ट्री काफी बढ़ चुकी थी और एग्रीकल्चर पे लोगों का कंट्रीब्यूशन कम हो गया। मैच्योरिटी पे पहुंचे तो इंडस्ट्री अपने पीक पे है, सर्विसेज अपने पीक पे हैं और एग्रीकल्चर अपने लोवेस्ट स्टेज पे है। और यहाँ पे आपके हाई मास में quaternary services, tertiary services, secondary services ये पीक पे हैं और एग्रीकल्चर में कम ही लोगों का पार्टिसिपेशन है। This is the situation which we found in economic transition model. अब सवाल आता है कि India की डेवलपमेंट की मैं बात करूं तो India कहां पे है। देखो पहली चीज तो एग्जैक्टली अगर ये मॉडल को माने तो ये India पे इंप्लीमेंट नहीं हो पाता। कुछ ज्योग्राफर का कहना है कि हम थर्ड, थर्ड से फोर्थ स्टेज के बीच में हैं, मतलब हम ट्रांजिशन के बीच में हैं, ठीक है। और फोर्थ स्टेज ज्यादा लंबे टाइम नहीं लगेगी, ट्वेंटी इयर्स के करीब या ट्वेंटी या थर्टी इयर्स में वो स्टेज खत्म हो जाएगी and then we will reach to the next stage. लेकिन यहां पे सवाल क्या है, India के मना क्यों करते हैं? कारण उसका देखो, India एक बहुत ही टिपिकल इकोनॉमी है। सबसे पहला कारण उसका ये है कि हमारे यहाँ पे बहुत ही diverse economy, diverse population and with a very large number of population देखने को मिल जाती है। मतलब India में काफी बड़ी पॉपुलेशन है, तो प्रोबेबली जो आपका हम थर्ड और फोर्थ स्टेज पे हैं वो कुछ कुछ एरियाज के अंदर है। मतलब कुछ एरिया ऐसे हैं जहां पे इनइक्वलिटी बहुत ज्यादा है, मतलब एक्सट्रीम कंडीशन है। कुछ एरिया ऐसे भी हैं जहां पे पर कैपिटा इनकम बहुत अच्छा है। तो मतलब हम on an average third fourth stage पे हैं। लेकिन नाइनटीन एटीज़ या उससे पहले की मैं बात करूं तो India का मेन जो आपका इंडस्ट्री थी वो प्राइमरी इंडस्ट्री थी और वो प्रॉफिटेबल नहीं थी। India was doing agriculture but वो भी ज्यादा प्रॉफिटेबल नहीं था, it was not very profitable. Late nineteen eighties के अंदर क्या हुआ, हमारे पास ट्रांजिशनल कॉर्पोरेशंस आए, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आना स्टार्ट हुई और धीरे धीरे you know very well कि 1991 में India went through LPG reforms, LPG reforms किए हमने। और जब हमने एलपीजी रिफॉर्म्स किए उसके बाद में हमारी इकोनॉमी के अंदर ये ट्रांजिशन फेज जो है आना शुरू हुआ and the transition phase is quite helpful for us. Factories के अंदर जॉब, सेकेंडरी सेक्टर के अंदर जॉब, वर्कर्स को स्किल डेवलप करना। अब देखो कैसी कैसी स्कीम चलती है हमारे यहाँ पे। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, जो स्कीम पहले हम सिर्फ फार्मर के लिए चलाते थे, फार्मर के वेलफेयर के लिए चलती थी, अब गवर्नमेंट का फोकस है हमारे पास टर्सरी इंडस्ट्री को, सेकेंडरी इंडस्ट्री को, ये सब इंडस्ट्रीज को बढ़ाना, ये हमारी गवर्नमेंट का फोकस हो गया। तो गवर्नमेंट का फोकस अगर यहां है तो डेफिनेटली अब हमारी इकोनॉमी अपनी टेक ऑफ स्टेज के ऊपर है and that is the basically perspective जो हमें यहां पे नजर आता है। तो India का I will say, I will say कि India, मतलब from my personal perspective it is on transition of third and fourth stage, but still कुछ कुछ डेटा ऐसे कहते हैं जिसको हम शायद हम अच्छे से आउटकम नहीं कर सकते एंड that's why India को 100% इंप्लीमेंट करें इस थ्योरी पे तो पॉसिबल नहीं है, because India is a big economy. इसलिए हमें डिसेंट्रलाइजेशन की रिक्वायरमेंट है, इक्वलिटी की रिक्वायरमेंट है, प्रमोशन की रिक्वायरमेंट है। That is the only perspective जो rostow model के अंदर नजर आता है, जो आपकी Geography Optional के अंदर काफी हद तक काम आता है। इसके ऊपर क्वेश्चन आपको 99% क्वेश्चन देखने को मिलता है और डायरेक्ट क्वेश्चन यही होता है कि is the Rostow model implemented over the Indian economy, if not then how. Complete system है, आप इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग, अब जाने से पहले मैं एक चीज जरूर बताना चाहूंगा आपको, StudyIQ comes with geography optional batch 2024 के लिए आपका geography optional batch is available. आज से ही आपका बैच स्टार्ट हुआ तो orientation is already done. So if you want to take admission तो स्टिल आपके पास में कोई लॉस नहीं, KAPILLIVE का कोड यूज करके आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। आपको सभी जो चीजें हैं यहाँ पे प्रोवाइड होंगी। सभी चीजों के अंदर क्या होगा, आपको हैंडमेड नोट्स मिलते हैं, इसके अलावा आपको क्रक्स नोट्स मिलते हैं, इसके अलावा आपको यहाँ पे आंसर राइटिंग लाइव देखने को मिलती है, मॉडल आंसर मिलते हैं, लाइव डाउट सेशन होते हैं, मेंस मेंटरशिप प्रोग्राम जो है इसमें देखने को मिलता है। तो ये सारी चीजें आप यहाँ पे studyiq की वेबसाइट पे जाएंगे तो Geography Optional Batch आप जब स्क्रॉल करते जाएंगे नीचे तो Geography Optional Batch देखने को मिलेगा। Here is batch 2 and here you can take admission for. KAPILLIVE का कोड यूज करेंगे आपको डिस्काउंट मिलेगा। One more thing I would like to say is कि अगर आप इस बैच में एडमिशन लेते हैं और यू आर ऑल्सो सर्चिंग कि सर मुझे तो UPSC IAS की भी प्रिपरेशन करनी है, Foundation की, और अपनी Geography Optional की भी करनी है, तो you can take admission. This is most affordable, most value for money combo मैं बोलूंगा जो अवेलेबल है। यहाँ पे भी आप KAPILLIVE का कोड यूज करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। All the very best, see you all in the class. एक और इंपॉर्टेंट चीज, ये जो आपकी सेशन की पीडीएफ है इसको डाउनलोड करने के लिए आप Kapil Bhardwaj official Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, ऑफिशियल, ठीक है। Okay, see you all, thank you.